नंदन तेज प्रताप महाजगवंदन विद्यावान गुणी अति चातुर राम काज करिबे को
मन में कुछ करने की तमन्ना और सीखने का जज्बा हो तो उम्र मायने नहीं रखती। छोटी उम्र में भी बच्चे बहुत कुछ सीख जाते हैं। राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की धरती बेगूसराय में तीसरी कक्षा का छात्र सात वर्षीय मुदित कुमार, जिसको पूरी हनुमान चालीसा याद है। वहीं रामायण की अधिकतर कहानियां याद हैं, जैसे राम को वनवास कैसे हुआ, सीता हरण क्यों हुआ, हनुमान ने लंका का दहन कैसे किया, ये सब कुछ। बलिया प्रखंड के सदानंदपुर गांव निवासी रोहित कुमार के सात साल के बेटे मोदित अपने ननिहाल बरौनी में नाना से हनुमान चालीसा सुनकर बड़े हो रहे हैं और फिर रामायण की कहानी भी इन्हें याद है। मोदित छोटी उम्र में भक्ति भाव में लीन है। मोदित की प्रतिभा है कि वो अपने स्कूल में भी शिक्षकों और बच्चों का प्यारा बन गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि मोदित पूरे तन मन से हनुमान जी के सामने हनुमान चालीसा का पाठ कर रहा है। मोदित ने कहा कि उसके नाना ने कहा कि हनुमान चालीसा पढ़ने से सारे कष्ट दूर होते हैं और उनसे सुनकर वो हनुमान चालीसा पूरी याद कर चुका है। वहीं रामायण नाना से सुनकर और टीवी में देखकर उसे रामायण की कहानी भी याद है। एनबीटी ऑनलाइन की रिपोर्ट।
घर में था तो मेरे नाना बोलते थे कि तुम हमेशा हनुमान चालीसा पढ़ा करो, इससे तुम्हारा संकट दूर होगा। तो मैं इस पर सोचा कि ट्राई करता हूँ। तो मैं रोज़ नहा धोकर पूजा करने बैठता था, उसी में हनुमान चालीसा पढ़ता था, इसीलिए पढ़ते पढ़ते मुझे याद हो गया।
सुना तो हनुमान चालीसा।
श्री गुरु चरण सरोज रज निज मुकुर सुधारी बना रघुवर विमल जसु देखो बलचारी बुद्धिहीन तनु जान के सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेस विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बलधामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा, महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमत के संगी, कंचन वरन विराज सुवेशा, कानन कुंडल कुंचित केसा, हाथ वज्र ध्वजा विराजे, कांधे मूंज जनेऊ साजे, शंकर सुवर्ण केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन, विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज के को आतुर, प्रभु चरण सुमिरन कर सिया, राम लखन सीता मन बसिया, सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, बिकट रूप धरि लंक जलावा, भीम रूप धरि सिय सहाय, रामचंद्र के काज सवाय, लाए से जीवन लखन जिया श्री रघुबीर हर शिव लाए, रघुपति कीन्ही बहुत बड़ाई, तुम मम प्रिय भरत संभाई, सहस बदन तुम रोजस गावे, अस कहि सीतापति कंठ लगावे, सनकादि ब्रह्मादि मुनीसा, नारद सारद सही सहीसा।
अच्छा, रामायण में क्या सब पता है? रामायण की क्या कहानी है?
रामायण की कहानी यही है कि राम जी के चार भाई थे, ठीक, उन, उन पहले का नाम राम, दूसरे का नाम लक्ष्मण, तीसरे का नाम भरत और चौथा चौथे छोटे सबसे छोटे भाई का नाम था शत्रुघ्न। इन चारों इन, इन एक दिन कौशल कौशल्या सुमित
अच्छा, राम वनवास कैसे गए थे? क्या हुआ था? किस वजह से जाना पड़ा?
एक सुमित कौशल्या सुमित्रा के कई के कई नाम की भरत की माँ थी। वो वो राम से बहुत जलती थी, इसीलिए वह चाहती थी कि राम चौदह वर्षों के लिए वनवास चला जाए। इसीलिए वो राजा दशरथ से एक बार वरदान मांगी कि हे, मैंने आज से आप, मैंने आज तक आपसे कोई भी वरदान नहीं मांगा। आज मैं आपसे एक वरदान मांग रही हूँ कि राजा, कि राम जो है चौदह वर्ष के लिए वनवास चला जाए। राम राम जी तो बहुत आज्ञाकारी पुत्र थे, इसीलिए वो पिता माता का सम्मान करते थे, इसीलिए वो आज्ञा करते हुए चौदह वर्षों के लिए वनवास चले गए।
कैकेयी ऐसा क्यों चाहती थी?
कई कैकेयी ऐसा चाह क्यों इसलिए चाहती थी कि उनका, उसका, उनका पुत्र भरत जो है चौदह वर्षों के लिए राम इस राज्य में राज करे।
सीता हरण कैसे हुआ था?
सीता हरण एक बार राम जी, एक बार की बात है, राम जी कुछ कर रहे थे, उसी में एक सुपनेखा नाम की एक राक्षसनी राम जी के पास आकर बोली, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। राम जी मना करके बोले कि तुम लक्ष्मण के पास जाओ। लक्ष्मण जी को भी यही बोल के उसने कहा, लक्ष्मण जी भी कहा मैं भी शादीशुदा हूँ। तो उसको क्या बोलते हैं, वो सुपनेखा को गुस्सा आ गया, इसीलिए वो सीता को मारना चाह रही थी। इसी में, इसी बीच लक्ष्मण को बहुत गुस्सा आया, उसने तलवार से सुपनेखा की नाम, नाक काट दी। इसीलिए सुपनेखा रोते रोते अपने भाई राजा लंकेश्वर के पास गई। उसने ये सब कुछ बताया। लंकेश्वर ने चाल रचकर एक सुनहरे हिरन को जंगल में भेज दिया। उसे देखकर सीता आकर्षित हुई। राम जी जंगल में गए। उसके बाद राम लक्ष्मण लक्ष्मण राम चिल्लाने लगे। लक्ष्मण जी चारों ओर से एक तीर तीर से रेखा बनाकर चले गए। एक इसी बीच लंकेश्वर इसका मौके का फ़ायदा उठाकर सीता सीता हरण कर लिया।
लंका दहन कैसे हुआ था?
लंका दहन एक बार की बात है, लंकेश्वर राम हनुमान जी ने हनुमान जी ने उसे उसके वृक्ष सबको उखाड़ दिया था, इसीलिए उसे गुस्सा, लंकेश्वर को गुस्सा आया। उसने सैनिकों से उसको इसको आदेश करा किया कि लंग हनुमान के पूंछ पे पट्टी बांधकर उसमें आग लगा दी जाए। बिल्कुल सैनिकों ने ऐसा ही किया। हनुमान जी तो बहुत शक्तिशाली थे, उसने पूरा लंका दहन ही कर दिया। साइंटिस्ट का भी मानना है वहाँ पर काले पत्थर दिखते हैं।
रामायण कहाँ से सीखे? कैसे इतना याद हुआ रामायण?
रामायण मैं बहुत बार टीवी में भी देखता था, उसी बीच मुझे याद हो गया।